Hello everyone, welcome back to Ankit Chaudhary Education. और गाइज आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं INDUCTIVE EFFECT को। तो थीम रहेगा कि हम पढ़ेंगे INDUCTIVE EFFECT क्या होता है, राइट। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट ये है कि यार इसकी जरूरत क्यों पड़ी। This question marks tells that INDUCTIVE EFFECT आखिर कार्बन और उससे रिलेटेड कंपाउंड में क्यों आया। तो समझते हैं इस चीज़ को। स्लाइड पीछे करते हैं, नहीं आगे करते हैं। और यहाँ पे हम टॉपिक है electron displacement effect in covalent bond. Guys हमने पिछले सेशन में डिस्कस किया था कि इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। देखो अगर मान लो कोई स्पीसीज है, फॉर एग्जांपल ये है ए और ये है बी, ठीक है। अब अगर इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है ए से बी की तरफ या फिर बी से ए की तरफ या फिर साइमल्टेनियसली दोनों पे इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हो रही है, दोनों पे अगर इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हो रही है तो इसको कहते हैं हम इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेस हो गया ना, अपनी जगह से निकल के कहीं और चला गया। अब जब ये डिस्प्लेस होते हैं तो बहुत सारे इफेक्ट लेके आते हैं। इन्हीं में चार प्रकार के इफेक्ट है, तो इसको स्टडी करते हैं। Electronic displacement in covalent bond occurs due to presence of an atom और group of different electronegativity under the influence of some outside attaching group, right. आपका सवाल होगा कि ये बी क्यों लेके जा रहा है। अगर मान लो सपोज करो कि यार ए लेके ना जाए, मतलब कि ए ही लूज करे बी को, तो बी क्यों लेके जाएगा? आखिर ऐसा क्या खास है बी के पास कि बी लेके जा रहा है, ठीक है, और ऐसा क्या कम है ए के पास? तो यार यहाँ पे इसका सिंपल आंसर है, बी जो है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, राइट। बी जो है ये मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो जो जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव उतना ही ज्यादा वो इफेक्ट दिखा सकता है। कैसा इफेक्ट दिखा सकता है? इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट का इफेक्ट दिखा सकता है, राइट। अब अगर ए ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता तो गाइस ए की तरफ शिफ्ट होता इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अगर दोनों ही इक्वल इलेक्ट्रोनेगेटिव होंगे तो यार शिफ्टिंग जो है वो दोनों की तरफ चली जाएगी। तो ये तो बात हो गई कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव जो भी स्पीसीज है वो डिसाइड करता है कि इलेक्ट्रॉन कहां शिफ्ट होगा। इस केस में बी है इलेक्ट्रोनेगेटिव मान लेते हैं, और अगर दोनों होता तो दोनों तरफ शिफ्ट होता। जब ये शिफ्ट हो जाते हैं तो ये चार प्रकार के इफेक्ट आते हैं। पहला है आपका INDUCTIVE EFFECT, ठीक है, दूसरा है आपका इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, तीसरा है रेजोनेंस, जिसको आपने चैप्टर नंबर फोर में भी डिस्कस किया होगा, ठीक है, तो रेजोनेंस भी पढ़ेंगे। इंडक्टिव बता दिया, इलेक्ट्रोमेरिक बता दिया, रेजोनेंस, और लास्ट है हाइपर कॉन्जुगेशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो आज के सेशन का थीम होगा INDUCTIVE EFFECT को डिस्कस करना। समझ गए अच्छे से? चलिए शुरू करते हैं, क्या है INDUCTIVE EFFECT पहले ये पढ़ते हैं। तो यार अगर मैं स्लाइड के अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूं तो ये मैं आपको रिकैप कराऊंगा बाद में। सबसे पहले देखो INDUCTIVE EFFECT क्या है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूं INDUCTIVE EFFECT। होता कुछ ऐसा है कि अलग-अलग इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीसीज मौजूद होते हैं, ठीक है। अब मान लो कि हमारा ये कार्बन है फॉर इस इंस्टेंस, जैसे सपोज करो यार सी एच थ्री और सी एल है, ठीक है। अब मान लो मेरे पास ये स्पीसीज है, इसमें होगा क्या कि क्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन खींच लेगा इस तरफ से, ठीक है। तो इसको मैं अगर अच्छे से दिखाऊं आपको तो सीन ये है C H three C L. Due to the more electronegativity of chlorine, chlorine can get electron from this particular species, right? CH3 से इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा। अब क्लोरीन लेके चला गया इलेक्ट्रॉन इस तरफ, अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन चला गया तो क्लोरीन पे तो आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज थोड़े टाइम के लिए। अच्छा, ये परमानेंट लेके नहीं जा रहा क्योंकि ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर शिफ्ट हो जाती है। इस वर्ड पे ध्यान देना, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, राइट, ठीक है। अब यार ये वही बात हो गई कि आप दो फ्रेंड्स मिलके गाड़ी खरीदते हो, ठीक है, आपने कहा कि हम शेयर करेंगे, क्या करेंगे, शेयर करेंगे, जैसे ये शेयर कर रहे हैं, बट, uh, चाबी जो है ज़्यादातर आपका एक ही दोस्त रखता है। मान लो कि उसने ज़्यादा पैसे मिलाए हैं तो चाबी उसी के पास रहती है, तो चाबी की डेंसिटी ज़्यादातर किसके पास मिलेगी, आपके दूसरे फ्रेंड के पास जिसने ज़्यादा पैसे मिलाए हैं। सिमिलर केस यहाँ पे भी है कि सी एच थ्री और सी एल मिलकर गाड़ी खरीदते हैं, गाड़ी यहाँ शेयर होने वाली है, तो ये बॉन्ड दिखा रहा है शेयर को, राइट। यहाँ पे मैं इलेक्ट्रॉन में दिखा देता हूँ, ये और ये पैसे मिला के इन्होंने खरीदा है, मगर इस पैसे की अहमियत ज़्यादा है तो चाबी ज़्यादातर किसके पास रहेगा, क्लोरीन के पास रहेगा। समझ में आ गया, इलेक्ट्रॉन ज़्यादातर यहाँ पे, यहाँ पे चाबी से मेरा मतलब इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादातर रहेगा क्लोरीन के पास, राइट। तो डेंसिटी किसकी तरफ हो गई, क्लोरीन की तरफ। इसका ये मतलब नहीं कि परमानेंट इलेक्ट्रॉन लेके चला गया, भाई पैसे तो आपने मिलाए हैं, गाड़ी तो आपके पास भी रहनी चाहिए, पर यह है कि उसकी वैल्यूएशन थोड़ी दोस्त की तरफ ज्यादा शिफ्ट हो जाती है, यानी कि यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक तो नहीं होगा लेकिन डेंसिटी इसकी तरफ ज्यादा है। अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसकी तरफ ज्यादा है तो ज्यादातर लोग तो ये मानेंगे कि आपके दोस्त की गाड़ी है, ठीक है। तो इसी तरीके से ज्यादातर लोग तो यही मानेंगे कि इलेक्ट्रॉन इसका है, तो इस पे पार्शियल नेगेटिव आता है, पूरी तरह से नहीं, पार्शियल नेगेटिव। अब समझते हैं पार्शियल नेगेटिव क्या है। तो पार्शियल नेगेटिव का मतलब होता है कि यार यहाँ पे ना डेल्टा लगा दो, मतलब थोड़ा सा नेगेटिव, डेल्टा मतलब थोड़ा सा छोटी वैल्यू, फिजिक्स में तो पढ़ा ही है, तो डेल्टा यानी कि पार्शियल नेगेटिव। और इस पे भी पूरी तरह से पॉजिटिव नहीं आता, ये ने इसने थोड़ी लूज किया हमेशा के लिए, इस पे भी आता है पार्शियल पॉजिटिव, तो यहाँ पे भी लगा देते हैं डेल्टा। ओके, तो ये मतलब होता है INDUCTIVE EFFECT का। अब देखो INDUCTIVE EFFECT अभी कंटिन्यू रहेगा। अब मान लो कि इस सी एच थ्री के साथ एक और, सॉरी, एक और कार्बन अटैच होता, तो यहाँ पे अटैच करते हैं एक और कार्बन, हाँ जी, तो सी एच थ्री के साथ मान लो यहाँ पे एक और कार्बन अटैच होता, फॉर एग्जांपल एक और सी एच थ्री अटैच होता, ठीक है, तो यार यहाँ पे हो जाता फिर आपका सी एच टू, राइट, ये बन जाता आपका सी एच टू। चलिए अब ये सी एच टू क्या करता, ये सब मैं मिटा देता हूँ यहाँ से, कंफ्यूजन ना हो, ओके ठीक है, ये भी मिटा देता हूँ मैं। फाइन, टॉपिक पे आते हैं। तो ये सी एच टू क्या करता कि अब क्योंकि ये पॉजिटिव है ना, इसको इलेक्ट्रॉन की कमी है इसके पास, तो अपने बगल वाले से इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करता। तो ये जब ये स्पीसीज जब इससे इलेक्ट्रॉन खींचता इस तरफ, इस तरफ, तो इस वाले पे डेवलप हो जाता पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अगेन ये भी इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो इस पे हो जाता पार्शियल पॉजिटिव। अब इसका पार्शियल पॉजिटिव कहलाता डबल डेल्टा प्लस, ठीक है, मतलब कि डबल डेल्टा का मतलब ये है कि बहुत ही ज्यादा छोटा, इसके कंपैरिजन में ज्यादा ही छोटा। इसका तो कुछ ज्यादा ही बुरा हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन एक तरीके से चला गया इसकी तरफ, ये थोड़े टाइम के लिए शेयर कर रहा है इसके साथ इलेक्ट्रॉन।
तो ये है डबल डेल्टा पार्शियल पॉजिटिव, ठीक है, मतलब कि इसका पार्शियल पॉजिटिव इसके मुकाबले कम है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि एक और स्पीसीज अटैच होता है, लेट सपोज यार यहाँ पे एक और अटैच होता, सी एच थ्री अटैच होता, अगर मैं दिखाने की कोशिश करूँ, ये बॉन्ड ऐसे मान लो, ठीक है, एक और सी एच थ्री अटैच होता तो ये सी एच टू हो जाता। इस केस में फिर इस पे आ जाता पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, इस पे कुछ इस प्रकार से आ जाता, तीन बार डेल्टा और पॉजिटिव। तो आप समझ रहे हो कि जिस तरीके से एक इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीसीज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ बढ़ा लेता है, तो बचा हुआ इलेक्ट्रोपॉजिटिव स्पीसीज अपने आप को स्टेबल करने के लिए बगल वाले से खींचता है इलेक्ट्रॉन। क्या खींचता है? इलेक्ट्रॉन। तो उसके बगल वाले पे पॉजिटिव आ जाता है, वो बगल वाले अपने बगल वाले से खींचता है, तो ये सीरीज चलती रहती है और इसी सीरीज को हम कहते हैं INDUCTIVE EFFECT। I hope कि INDUCTIVE EFFECT जो है वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अच्छा, ये क्या लगातार चलती है, खत्म ही नहीं होती कहीं? नहीं, खत्म हो जाती है। कहा तो ये जाता है कि तीन कार्बन के बाद कोई इफेक्ट होता नहीं, मतलब कि तीन बार डेल्टा बना दो उसके बाद कोई इफेक्ट होने वाला नहीं है। बट ऐसा आप रियलिटी में लिखना मत, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ये बोलना कि जैसे इंक्रीज कर जाती है कार्बन की संख्या, the amount of carbon is increasing, तो धीरे धीरे इफेक्ट भी जो है वो एक तरह से नलीफाई हो जाता है, क्योंकि इसकी वैल्यू देखो ज्यादा है, फिर इसकी वैल्यू उससे कम, इसकी वैल्यू सबसे कम, तो आखिरी वाले की वैल्यू तो ना के बराबर रहेगी। एक तरीके से पॉजिटिव हो या ना हो कोई सेंस नहीं बनता है। तो ये INDUCTIVE EFFECT आपको समझ आ गया अच्छे से, ठीक है, ओके। तो अब INDUCTIVE EFFECT के बाद हम एक और चीज समझेंगे कि जो ये खींच रहा है ना, जो ये खींच रहा है ये होता है इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीसीज। दो प्रकार के इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीसीज होते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिव भी छोड़ो, ये तो है ही इलेक्ट्रोनेगेटिव, इसके साथ अटैच एलिमेंट दो प्रकार का हो सकता है। एक होगा आपका, यहां पे मैं लिख रहा हूं, हम्म, कलर चेंज करते हैं, ओके, तो एक होगा आपका इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन खींचेगा, इससे विथड्रॉ करेगा, ठीक है, और दूसरा होगा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, जो डोनेट करेगा। सपोज करो कि यहां पे कोई पॉजिटिव स्पीसीज होता, मतलब क्लोरीन तो नेगेटिव स्पीसीज तो खींच लेगा, तो इसे कहेंगे इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, क्लोरीन हो गया इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग। अगर कोई पॉजिटिव स्पीसीज होता तो पॉजिटिव स्पीसीज क्या करता है, इलेक्ट्रॉन लूज करता है, तो इस पे लूज कर देता, तो इस पे डेल्टा नेगेटिव आ जाता, फिर इस पे नेगेटिव, फिर इस पे नेगेटिव, ठीक है। तो नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, डिपेंड करता है अटैच क्या है। तो फिलहाल तो अटैच है इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप। अब कितने प्रकार के ग्रुप्स होते हैं ये भी डिस्कस कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो यार जैसे मैंने आपको बताया दो प्रकार के होते हैं, पहला है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग, ठीक है, आप यार राइटिंग से कॉम्प्रोमाइज कर लेना, एंड मैं ये समझ के चल रहा हूं कि आप एनसीईआरटी की बुक सामने खोले हुए हो और लाइन बाय लाइन रीड कर रहे हो, ठीक है, तभी जाके बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगी। 344 पेज नंबर पे ये चीज है। अच्छा, अब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की बात करते हैं तो यार जो ग्रुप्स होते हैं इनमें पहला आता है आपका NO2 यानी नाइट्रो के ग्रुप्स होते हैं, फिर आता है आपका साइनो के ग्रुप होते हैं, फिर आता है COH, ठीक है, आपका क्लोरीन था ही, बहुत सारे ये सारे ग्रुप्स हैं इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग वाले। अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग के। अच्छा, क्लोरीन भी हो ही गया इसमें। चलिए अब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की बात करते हैं कि कौन डोनेट करेगा। तो जो पॉजिटिव वाला होगा वही डोनेट करेगा।
इसमें आपका खुद कार्बन सी एच थ्री वाला ग्रुप आ जाता है, ठीक है, अल्काइल ग्रुप्स आ जाते हैं जितने भी, मिथाइल हो गया ये, ये तो ठीक है, तो इथाइल हो गया, मिथाइल हो गया, तो जितने भी कार्बन रिलेटेड ग्रुप होते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। और इवन हाइड्रोजन भी कई बार इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में काउंट किया जाता है। तो I hope ये चीज़ समझ गए होंगे INDUCTIVE EFFECT क्या है। नेक्स्ट क्लास में हम रेजोनेंस डिस्कस करेंगे, ठीक है, सेकंड पार्ट इसका डिस्कस करेंगे, रेजोनेंस, इलेक्ट्रोमेरिक बाद में डिस्कस करेंगे। तो सब आइए यहाँ पे एक बार स्लाइड में पढ़ लेते हैं। It involves, uh, it involves the electrons, the electrons which, uh, from a covalent bond are, uh, seldom shared equally between the two atoms. तो ये वही बता रखा है कि यार ये होता तो शेयर है, मैंने जब पहले लिख के दिखाया था, यहाँ पर रब करके दिखाता हूँ, ओके, ये है सी एच थ्री और ये है सी एल। कहने के लिए, कहने के लिए शेयर हो रहा है इनके बीच में, मगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है, तो ये चीज़ है। आगे बढ़िए, due to the difference electronegativity electron are displaced towards more electronegative atom. ये बात समझ गए होंगे कि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ शिफ्ट हो जाता है। ये इंट्रोड्यूस कर देता है डिग्री ऑफ पोलैरिटी। यस, जो डेल्टा था वो था आपका डिग्री ऑफ पोलैरिटी। जो भी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है वो एक्वायर करता है आपका डेल्टा नेगेटिव चार्ज, यानी क्लोरीन पे आ गया होगा डेल्टा नेगेटिव, ठीक है, जो भी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, और जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है उस पर आ जाता है डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, इस पे आ गया डेल्टा नेगेटिव, इस पे आ गया डेल्टा पॉजिटिव। अब मान लीजिए क्लोरीन तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, कल को क्लोरीन जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता, सपोज कीजिए कुछ और भी होता, वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता, तो फिर इस पे आता पॉजिटिव, ठीक है, यहाँ पे आता आपका पॉजिटिव, राइट, यहाँ पे आता नेगेटिव, अगर डोनेटिंग ग्रुप होता तो, ठीक है, ये चीज समझ गए अच्छे से। अब यहाँ पे आपके पास बहुत सारे, अ, INDUCTIVE EFFECT के टाइप्स है, ठीक है, इसको हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। तब तक।